हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूटूब के चैनल में इस वीडियो में गाईज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप लोग कैसे मोबाईल का इस्टोरिस खाली करेंगे ओके तो चलिए गाईज वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो यहाँ पे आप लोगों को मोबाईल का इस्टोरिस खाली करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा सबसे पहले तो गाईज यहाँ पे आप लोग अगर बहुत सारा एप्लिकेशन अपने फोन पर डाउनलोड किये हुए है तो उनमें से आप लोग ऐसा एप्लिकेशन को डिलीट कर दीजिए जो जो एप्लिकेशन आप लोग यहाँ पे यूज नहीं करते हैं ओके तो आप ऐसे एप्लिकेशन को डिलीट कर दीजिए उसके बाद यहाँ पे आपको स्टेटिंग को ओपन करना है उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को application वाले option पे click करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको manage application पे जाना है उसके बाद guys यहाँ पे आप लोगों को इस तरीके से दिखाई देगा तो फिर यहाँ पे आपको क्या करना है यहाँ पे आपको थोड़े दिर wait करना है जिसके बाद आपके phone पर जो भी application रहेगा वो यहां पर आ जाएगा तो आप लोगों को यहां पर इन सभी application को one by one इस तरीके से click करना है click करने के बाद storage पर जाना है और उसके बाद यहां पर आप लोग को देखने को मिलेगा कि यह application कितना data यहां पर लेके रखा है तो आप लोगों को यहाँ पे clear data पे क्लिक करके clear catch कर देना है तो इस तरीके से गाईस यहाँ पे आप लोग अपने phone पर सभी application को one by one इसी तरीके से clear catch कर लिजिए तो उसके बाद यहाँ पे आपकी problem solve हो जाएगी और आपके phone पर storage खाली हो जाएगा तो अगर गाईस यह वीडियो अच्छा लगा हो तो like कर दीजिए और चैनल को subscribe भी कर लिजिए तो चलिए गाईस मिलते हैं नेस्ट वीडियो में